दोस्तों, शाहरुख खान की अपकमिंग मूवी jawan के प्रीव्यू वीडियो देखने के बाद बहुत सारे सवालात आपके दिमाग में आए होंगे, लेकिन ये प्रीव्यू वीडियो देखने के बाद आपको ये तो पता चल ही गया होगा कि jawan movie के बारे में पूरी तरीके से इस प्रीव्यू वीडियो में कुछ भी रिवील नहीं किया गया है। लेकिन दोस्तों, इस प्रीव्यू वीडियो को चार से पांच बार देखने के बाद मैं कुछ नतीजों पे पहुंचा हूं कि शायद इस मूवी की स्टोरी ऐसी होने वाली है और इस प्रीव्यू वीडियो में भी दिखाए गए सीन्स को क्रैक करने के बाद मैं कुछ नतीजों पे पहुंचा हूं जो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपके मन में भी jawan के इस प्रीव्यू वीडियो को देखने के बाद सवाल उठ रहे हैं तो शायद इस वीडियो के बाद आपको भी उन सभी सवालों के जवाब मिल जाएं। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। देखिए, इस प्रीव्यू वीडियो में एक सीन है जहां पर एक बच्चे का जन्म एक महिला जेल के अंदर होते हुए दिखाया गया है और उसके नेक्स्ट सीन में ही हम एक बोर्ड देखते हैं जो कि मेट्रो स्टेशन का है और उस बोर्ड पर लिखा हुआ होता है कि नारी शक्ति। इसको देखने के बाद ये बात तो समझ आ जाती है कि शाहरुख खान की jawan movie वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर बनाई गई है। और दोस्तों, आपने अगर नोटिस किया हो तो इस प्रीव्यू वीडियो में तीन प्राइम लोकेशंस को दिखाया गया है, जिसमें पहली है जेल जहां पर एक छोटे से बच्चे का जन्म होता हुआ दिखाया गया है। दूसरी है मेट्रो जहां पर शाहरुख खान अपने चेहरे को पट्टियों से बांध करके मेट्रो के अंदर एंट्री लेते हैं। और तीसरा सीन है उस गांव का जहां पर शाहरुख खान ने अपनी पूरी बॉडी को पट्टियों से बांध रखा है और गुंडों के साथ लड़ाई कर रहे हैं। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये इस प्रीव्यू वीडियो में दिखाई गई ये तीनों ही लोकेशंस jawan movie में काफी प्राइम टाइम साबित होने वाली हैं, यानी कि इन तीनों ही जगहों का सलमान खान के कैरेक्टर के साथ बहुत ही अहम रोल होने वाला है। और दोस्तों, इसके अलावा इस मूवी में शाहरुख खान के डिफरेंट डिफरेंट लुक की हर जगह पर चर्चा है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये जितने भी लुक दिखाए गए हैं वो एक कैरेक्टर के नहीं हैं। मतलब कि दोस्तों, ऐसा भी बताया जा रहा है कि इस मूवी में शाहरुख खान दो से ज्यादा भी कैरेक्टर्स में नजर आ सकते हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये है कि टाइगर, पठान और वॉर की तरह jawan movie भी अपना ही एक यूनिवर्स तैयार कर रहा है, जिसके अगले पार्ट्स में आपको शाहरुख खान के साथ थलापति विजय भी देखने को मिल सकते हैं। और ऐसा भी बताया जा रहा है कि jawan फ्रेंचाइजी के अंदर ही दीपिका पादुकोण की एक सोलो मूवी भी आ सकती है, जहां पर वो भी एक्शन करते हुए दिख सकेंगी। मतलब कि दोस्तों, ये तो सिर्फ एक झांकी है, अभी पूरी पिक्चर आना बाकी है। बाकी दोस्तों, इन हिडन डिटेल्स के अलावा अगर आपको भी jawan का प्रीव्यू वीडियो देखने के बाद कोई हिडन डिटेल्स पता लगी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उसके बारे में जरूर बताना। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं अलविदा, मिलता हूं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।